तो भाई लोग, आप लोग सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो मैंने इस iphone को यहाँ पर Bajaj Emi Card se ईएमआई पर बाई किया था, लेकिन मैंने इसको ऑनलाइन बाई नहीं किया था अपने ईएमआई कार्ड से, मैंने इसको ऑफलाइन बाई किया था, क्योंकि तब जो है सुविधा उपलब्ध नहीं थी जिससे कि मैं अपने Bajaj Emi Card को यूज करके ऑनलाइन जो है कोई भी iphone ईएमआई पर बाई कर लूँ। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही कमाल का प्रोसेस जो है बताने वाला हूँ, जिसको अगर आप अप्लाई करोगे तो आप बहुत ही आसानी से अपने Bajaj Emi Card से कोई भी iphone ईएमआई पर बाई कर पाओगे, क्योंकि यहां पर इस साल की सबसे बिगेस्ट सेल आने वाली है Flipkart big billion day sale और Amazon great Indian festival sale. क्योंकि दोस्तों इस सेल में आपको iphone जो है बहुत ही कम प्राइस में देखने को मिलेगा। तो अगर आपने बजाज का ईएमआई कार्ड जो है बनवा के तैयार रखा हुआ है iphone को ईएमआई पर लेने के लिए ऑनलाइन, तो आप जो है तैयार हो जाओ, क्योंकि यहां पर सुविधा जो है उपलब्ध हो चुकी है iphone को Bajaj Emi Card पे ईएमआई पर लेने को। तो आपको लेने के लिए एक काम करना होगा, आइए मैं आपको प्रोसेस जो है बताता हूं कि आप अपने Bajaj Emi Card पर iphone को ईएमआई पर ऑनलाइन कैसे बाई कर सकते हो। तो बाई करने के लिए आप एक काम करना, सबसे पहले अपने फ्लिपकार्ट ऐप को ओपन कर लेना। फ्लिपकार्ट ऐप को ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना iphone जो है सर्च कर लेना, जो भी आपको iphone जो है लेना होगा। मान लो मुझको ये वाला iphone 13 जो है लेना है, तो मैं इसको ओपन करूंगा। इसका जो प्राइस है वो यहाँ पे छप्पन हजार कुछ रुपए है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो इसको ईएमआई पर लेने के लिए आप लोग देख सकते हो यहाँ पर पहले ही पेज पे बैनर जो है शो हो रहा है कि यहाँ पर बजाज फिनसर्व का नो कॉस्ट ईएमआई अवेलेबल है इस फोन पे, जैसा कि देख सकते हो। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि अब जो है आप अपने Bajaj Emi Card को यूज करके कोई भी iphone ईएमआई पर ऑनलाइन बाई कर पाओगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर पॉपअप भी शो हो रहा है। तो इसको बाई करने के लिए आप एक काम करना, बाई now पे क्लिक कर देना। बाई now पे क्लिक करोगे उसके बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो ऑर्डर समरी का। तो यहां से आप अपनी डिटेल्स को चेक कर लेना, जैसे कि यहां से एड्रेस आप चेक कर लेना, इसी एड्रेस पे आपको आपका मोबाइल जो है डिलीवर होगा, तो इसको चेक कर लेना। अगर चेंज करना हो तो चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना एड्रेस आप जो है चेंज भी कर सकते हो। तो जैसा कि आपको करना हो कर लेना। उसके बाद बाई करने के लिए आप जस्ट नीचे चले आना, यहां से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। कंटिन्यू पे क्लिक करोगे आपके सामने अगला पेज ओपन हो जाएगा पेमेंट करने का। अब पेमेंट करने के लिए आपको एक काम करना है, नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ईएमआई का। ईएमआई वाले ऑप्शन को चूज करके यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। दोस्तों कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ईएमआई का पेज ओपन हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर आपको नो कॉस्ट ईएमआई वाले ऑप्शन में सबसे पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा Bajaj Finserv ईएमआई कार्ड का। तो इसको लेने के लिए आप एक काम करना, Bajaj Finserv ईएमआई कार्ड पे क्लिक कर देना। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तुरंत आपके सामने यहाँ पे नो कॉस्ट ईएमआई का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जितने भी ईएमआई के प्लान अवेलेबल होंगे सारे आपके सामने ओपन हो जाएंगे।
आप लोग देख सकते हो इस वाले फ़ोन पे ओनली दो ईएमआई के प्लान अवेलेबल है। पहला यहाँ पर तीन महीने वाला अवेलेबल है, दूसरा यहाँ पर छः महीने वाला अवेलेबल है। तो यहाँ से आपको जितने महीने वाला चूज करना होगा यहाँ से आप जो है चूज कर लेना। तो मैं जो है छः महीने वाला ईएमआई का प्लान चूज करता हूँ, आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर इसको चूज करने के बाद आपको यहाँ पे एक जो है प्रोसेसिंग फीस भी एक्स्ट्रा जो है लगेगी। दोस्तों प्रोसेसिंग फीस जो है ओनली एक बार कटेगी पहली बार, ठीक है। बाकी आप जो है अगली बार जो है अपना ईएमआई पेमेंट करना, एक्स्ट्रा कोई पेमेंट आपको नहीं करना है। पहली बार एक जो है प्रोसेसिंग फीस लगता है जब भी कोई सामान आप ईएमआई पर बाई करो तो। तो इसको आप जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद बाई करने के लिए जस्ट आप नीचे चले आना, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने Bajaj Finserv EMI card का पूरा नंबर कार्ड नंबर में डालना होगा। उसके बाद मंथ एक्सपायरी डाल के सीवीवी में आपको कुछ नहीं डालना है, क्योंकि Bajaj Emi Card में सीवीवी होता ही नहीं है। तो यहाँ पर आप जो है कुछ नहीं डालना, इसको ब्लैंक छोड़ देना, खाली कार्ड नंबर मंथ एक्सपायरी डाल के यहाँ पर नीचे चले आना। अब नीचे दोस्तों आपको योर ईएमआई इंफॉर्मेशन में आपकी ईएमआई की इंफॉर्मेशन जो है मिल जाएगी। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जितने रुपए का आप जो है मोबाइल ले रहे हो उतने रुपए आपके Bajaj Emi Card में तुरंत जो है ब्लॉक हो जाएंगे। उसके बाद जैसे जैसे आप ईएमआई पेमेंट करते जाओगे वैसे ही आपका अमाउंट जो है अनलॉक होता जाएगा। दोस्तों मैं आपको एक बात और जो है बताना चाहूंगा, आप जो है जितने रुपए का मोबाइल लेना चाह रहे हो उतने रुपए की लिमिट आपके Bajaj Emi Card में होनी चाहिए, तभी आप यहां से बाई कर पाओगे। ये चीजें काफी लोगों के मन में होती है, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना इसको क्लियर कर दिया जाए। तो ये चीज आप जो है ध्यान में रखना। और दूसरी चीज यहां पर बताई गई है कि प्रोसेसिंग फीस आपसे ली जाएगी पहली बार, वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। और तीसरी चीज यहां पर आपको बताई जाएगी कि इतने रुपए की ईएमआई है, इतने महीने तक आपको पेमेंट करना है। तो इसको सबको आप जो है चेक कर लेना। उसके बाद बाई करने के लिए जस्ट अपना कार्ड वार्ड नंबर सब कुछ डाल देना। उसके बाद जस्ट यहां से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना। फिर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो नंबर आपके Bajaj Emi Card में रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल के जैसे ही कंटिन्यू करोगे तुरंत आपका ऑर्डर यहां पर सक्सेसफुल हो जाएगा, ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। फिर आपका ऑर्डर आपको डिलीवर हो जाएगा। एक महीने तक आपको कोई ईएमआई नहीं देनी होगी, अगले महीने से आपकी ईएमआई जो है कटेगी। ऐसे करके आप जो है जीरो डाउन पेमेंट पे ओनली ईएमआई पर Bajaj Emi Card को यूज करके कोई भी iphone जो है ले सकते हो।